फ्रेंड्स, आप लोगों की दुआओं के वजह से जो तबीयत है वो पहले से बहुत ही बेहतर है और पहले की तरह फिर से मैं विथ फेस अब वीडियो अपलोड करूंगा। और हम लोग शुरुआत करने वाले आज ठंड से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर में। वैसे फ्रेंड्स, इस ठंड के मौसम में मैंने पहले से ही bike और scooter के सेफ्टी और मेंटेनेंस रिलेटेड ये पांच वीडियोस अपलोड किया। अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखो, जैसे जैसे ठंड बढ़ते जा रहा है वैसे ही आप लोगों का जो एक कॉमन सा कमेंट है वो भी बढ़ते जा रहा है। बहुत से लोग कमेंट कर रहे हैं कि भाई ठंड में सुबह सुबह जब हम अपने bike या scooter के इंजन को स्टार्ट करते हैं तो इंजन को स्टार्ट करते ही कुछ देर के लिए दस पंद्रह सेकंड के लिए, पच्चीस तीस सेकंड के लिए क्या होता है कि इंजन के Silencer से सफेद धुआं जो व्हाइट स्मोक है वो निकलता है। कुछ लोग ये भी कमेंट कर रहे हैं कि भाई एक minute दो minute तक या बहुत बार तो जब हम अपने bike या scooter को तीन चार पांच minute तक चला देते हैं तब तक ये सफेद धुआं लगातार निकलते रहता है। तो क्या ये नॉर्मल बात है या कोई ये प्रॉब्लम है? इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट के थ्रू एकदम आसान लफ्जों में आपको समझाऊंगा, सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर ले। देखो, सीधा मैं आपको नॉन टेक्निकल तरीके से एकदम बहुत आसान तरीके से समझाता हूं। इंजन के अंदर में पावर स्ट्रोक के टाइम पे जब पेट्रोल जलता है जिससे कि इंजन पावर प्रोड्यूस करता है, तो हर एक बार जब पावर स्ट्रोक होता है तो पेट्रोल के जलने के वजह से जो exhaust गैसेस है, जो धुआं है वो भी प्रोड्यूस होता है। अब देखो, जब इंजन अच्छा होता है, इंजन हेल्दी होता है, तो भी ये धुआं Silencer से बाहर निकलते रहता है, लेकिन तब वो ट्रांसपेरेंट होता है, वो विजिबल नहीं होता है। लेकिन जैसे इंजन में कोई प्रॉब्लम भी होता है तो साथ साथ क्या होता है कि हर एक बार जब आप इंजन को स्टार्ट करते हो, गाड़ी को रनिंग करते रहते हो, तो सफेद धुआं या काला धुआं जो है वो ज्यादा मात्रा में निकलता है, वो विजिबल होता है। लेकिन ये फैक्ट है कि भाई हर एक बार धुआं तो निकलता ही Silencer से, जो हमारा Muffler है Silencer उसे दिया ही जाता है ताकि exhaust गैसेस वहां से निकल सके। अब आ जाओ इंपॉर्टेंट, जो ठंड में क्या हो रहा है कि सफेद धुआं दिखाई दे रहा है, वो क्यों? देखो, ये जो exhaust गैसेस होते हैं यहाँ पे बहुत सारे गैसेस जो है वो मिक्स होती है। हाइड्रोकार्बन हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया, सल्फर ऑक्साइड हो गया, इसके साथ ही पर्टिकुलेट मैटर हो गया, इस तरह के बहुत सारे गैसेस जो है वो प्रेजेंट होती है, वो मिक्स होती है और ये सारी Silencer से बाहर निकलती रहती है। लेकिन इन सारी गैसेस के साथ जो हमारे exhaust गैसेस है वहां पे वाटर वेपर भी प्रेजेंट होता है, जिसे हम लोग हिंदी में कहते हैं जल वाष्प। अब कई बार क्या होता है कि जो हमारा Muffler है, जो हमारा exhaust का पाइप है, उसके अंदर में जब आपकी गाड़ी का इंजन का रनिंग होते रहता है तो ये जो वाटर वेपर है, जो जल वाष्प है, वो उस पाइप में अंदर में जमा हो जाता है। ठीक है, वाटर वेपर वहां पे कंडेंस हो जाता है। अब यहीं पे मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। आप देखते हो कि थोड़ा सा ही जब रनिंग होता है हमारे bike या scooter का जो exhaust पाइप है जो एकदम है वो क्या होता है, गर्म हो जाता है। ऐसे में जब हम लोग कभी ऊपर से पानी डालते हैं तो पानी डालते क्या होता है कि हमें सफेद कलर का एक धुआं सा निकलता हुआ दिखाई देता है। लेकिन एक्चुअली में होता क्या है कि जो वाटर हमने इस गरम गरम पाइप में डाला है उसी का वेपोराइजेशन हुआ है, उसी का वाष्पीकरण हुआ है, वो वेपर है, वो भाप है, वो वाष्प है, वो वाइट स्मोक या सफ़ेद धुआं नहीं है। हालांकि देखने में तो लगता है कि भाई सफ़ेद धुआं निकल रहा है, लेकिन ये भी आपको पता है कि भाई ये वाटर का वाष्पीकरण जो हुआ है, जो भाप है, वही हमें सफ़ेद कलर का दिखाई दे रहा है। सेम ऐसा ही Silencer के अंदर में होता है। होता यह है कि जब Silencer के अंदर में अच्छा खासा ज़्यादा मात्रा में जो वाटर वेपर, जो एग्जॉस्ट गैसेस वाला वाटर वेपर है, वो वहाँ पे जमा होता है और सुबह सुबह जब हम लोग इंजन को स्टार्ट करते हैं, इंजन को स्टार्ट करते क्या होता है कि जो हमारा एग्जॉस्ट पाइप है वो एकदम से गर्म होने लगता है और जैसे जैसे हमारा एग्जॉस्ट पाइप गर्म होते जाते हैं वैसे क्या होता है कि अंदर में जो वाटर वेपर है, जो जल वाष्प जो जमा है, वो क्या होता है कि उसका वेपोराइजेशन होने लगता है और वो धीरे धीरे करके क्या है कि आपको देखने को मिलता है कि Silencer से कुछ सफेद धुआं टाइप का निकल रहा है। एक्चुअली में वो वाइट स्मोक या सफेद धुआं नहीं है, वो वाटर वेपर जो जमा हुआ था, जिसका वाष्पीकरण हुआ है एग्जॉस्ट पाइप पे गर्म होने के वजह से, वही धीरे धीरे निकलते जाता है। और डिपेंड करता है कि कौन सी गाड़ी, कई बार ये पंद्रह बीस सेकंड तीस सेकंड के लिए निकलता है, कई बार ये एक minute दो minute या कई बार तीन चार minute तक अपने bike scooter को चलाने के बाद वो निकलते रहता है और फिर देखते वो आप नहीं निकलता, फिर दिन भर आप चलाते रहते हो, दिन भर इंजन को स्टार्ट करते हो, वो नहीं निकलता है। तो मैंने आपको एग्जाम्पल के तरीके समझाया कि जैसे एग्जॉस्ट पाइप में ऊपर से पानी डालने से जो हमारा निकलता है वो दिखाई दे रहा है वाष्प भाप, वही सेम ये जो Silencer के अंदर जो Muffler के अंदर है वही होता है। तो ये प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ये बहुत बेसिक बात है और ख़ास करके ठंड के मौसम में ये वाला प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलता है। तो इसको लेकर आपको कोई भी चेंजेस करने का जरूरत नहीं है, कोई भी पैसा खर्च करने का जरूरत नहीं है, कोई भी अपना Silencer वगैरह को चेक करने का, इंजन को चेक करने का जरूरत नहीं है। ये बहुत नॉर्मल सी बात है। तो उम्मीद है कि आज के इस वीडियो से आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी मिली होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.